यदि हम जीवाणु जनित बीमारी की अगर हम बात करते हैं तो उनमें विल्ट जो बीमारी है, जिसको मलानी हम लोग बोलते हैं, ये एक बहुत प्रमुख समस्या है। इसमें मिर्च में अचानक सूखना शुरू शुरू हो जाता है, जो कि मिर्च का पौधा पूरी तरीके से हरा होता है और इसमें सडनली एकदम पौधा सूखना शुरू हो जाता है। इसके अंदर फलन और फूल पूरे तरीके से लगे होते हैं और अचानक पौधा एक दो दिन के अंदर इस तरह से सूखना सूखने का लक्षण दिखाई देता है। इन लक्षणों को अगर हम लोग अगर हम लोग दिन में बात करें, दिन के गर्मी वाले टाइम पे हम बात करें, जब सूर्य की किरणें होती हैं उस टाइम ये पौधा पूरी तरीके से सूखा सूखे दिखाई देते हैं, परंतु यदि रात की हम बात करें तो ये पौधे पुनः स्वस्थ हो जाते हैं। चूँकि उस टाइम में एक नमी होती है पत्ती के सतह पर, जिससे पौधे उसको एब्जॉर्ब करके और उसको वो स्वस्थ दिखाई देने लगते हैं, परंतु फिर ये सुबह दिन निकलने पे ये फिर सूखना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरीके से ये जो विल्टिंग जो समस्या है, इससे इसका जो मेन जो कारण है वो पौधों के अंदर पानी नहीं पहुंच पाता है, जिससे पौधे सूखना शुरू हो जाते हैं। तो जो बैक्टीरिया होता है, जीवाणु होता है, पौधे के सिस्टम के अंदर वो मल्टीप्लाई करता है, जिसके वजह से उसके अंदर पानी को पानी को एब्जॉर्ब करने का जो कैपेसिटी होता है पौधे का, वो बिल्कुल कम हो जाता है, जिससे पौधे सूखने शुरू हो जाते हैं। तो यदि अगर हम लोग बात करें इस बीमारी के बचाव के लिए, तो सबसे पहले इस यदि ये यदि ये बीमारी अगर किसी किसी पर्टिकुलर क्षेत्र के अंदर अगर ये बीमारी किसी खेत के अंदर ज़्यादा आती है, तो हम लोग उस खेत में जो सोलेनेसी वर्ग के जो फसल हैं उसको हम लोग बिल्कुल ना लें, कम से कम इसके अंदर तीन वर्ष का हम लोग फसल चक्र अपनाएं। यदि अगर किसान भाई मिर्च की फसल लगाए हुए हैं, यदि उनमें इस टाइप के इस तरह के अगर लक्षण दिखाई देते हैं, तो इनमें हम लोग कॉपर ऑक्सीक्लोराइड तीन ग्राम दवा प्रति लीटर पानी के हिसाब से जड़ों में इसकी ड्रेंचिंग करें, जिससे ये बीमारी वाले पौधों में भी डालना है और स्वस्थ पौधों में भी डालना है। तो यदि अगर बीमारी अगर का शुरुआती अगर अवस्था होगा तो इससे हम लोग इसको बीमारी को रोक सकते हैं और इस जिसके फलस्वरूप पौधा वो बच सकता है। तो ये ये इन बातों का ध्यान देते हैं, यदि हम देते हैं तो विल्ट से हम अपने पौधे को बचा सकते हैं।
तो किसान भाइयों, आज आपने इस भाग में मिर्च में लगने वाले रोगों के बारे में जाना, उनके लक्षण के बारे में जाना और साथ ही उनके प्रबंधन के बारे में जाना। तो अगले भाग में एक अलग विषय के साथ, एक अलग जानकारी के साथ हाजिर होंगे हम। नमस्कार।